जब देवता और दैत्यों ने समुद्र को मथा, भगवान कच्छप ने मंदराचल को धारण किया, वासुकी ने नेति बना के उसको मथा, तब उसमें से चौदह प्रकार के रत्न निकले। शिव अपने हिसाब से प्रलय की स्थापना कर रहे हैं और राम अपने हिसाब से संचालन की स्थापना कर रहे हैं। इसको तो शास्त्र ने निश्चित किया, एक संचालन करना और एक प्रलय करने के वाले व्यक्ति के बीच में जो तालमेल होना चाहिए। फर्स्ट कोई भी एक सिविलाइज्ड सिटी इस पूरे ब्रह्मांड में कोई स्टैब्लिश की थी किसी मानव ने, मनु ने, तो अयोध्या है। आपको सच बात बताऊं, पर साधक समझेगा कि ये मौज में बैठा है। तो मैंने देखा वो एक बार वृंदावन में बैठा था एक स्थान पर परिक्रमा के आगे, तो ए, एक एक वो जो पत्थर के नहीं बन जाते बैठक जैसी सड़क के किनारे चेयर वैसी थी।
हम्म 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 हम्म।
तो वो पहले उस तरफ कुछ बैठता और इधर देख के कुछ बोलता, फिर इस तरफ आके बैठता, फिर उधर देख के कुछ बोलता, फिर उधर जाके बैठता, फिर उधर देख के पूछता। मैंने कहा महात्मा ये क्या कर रहा है? दुनिया में कोई ऐसा इतिहास मौजूद नहीं है कि एक भाई इतनी लंबी सेना लेकर आ रहा है दूसरे भाई को मनाने के लिए और उसकी पादुका ले जाके चौदह साल तक प्रतीक्षा कर रहा है।
तो मैं सबसे पहले तो स्वागत करता हूँ आपका हमारे चैनल BeYou पे, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपना समय देकर आप हमारे यहाँ तक आए।
भैया नमस्कार। नहीं,
और स्पेशली मेरे लिए ये, इसको क्या बोलते हैं, ठाकुर जी का फटका।
हमारे पटका बोलते हैं ठाकुर जी का पटका, प्रसादी पटका है ये।
ओके।
और इसमें जो आप देखेंगे ना ध्यान से, तो ये पहले ज़माने में आज से सत्तर अस्सी वर्ष पहले तो जो सांगानेरी लकड़ी का ठाका नहीं होता था शाही में डुबो के वैसे बना करता था।
हम्म। हम्म। हम्म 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 ओके।
तो अभी भी इसमें जो Radha ramanan लिख रहा है ऊपर, आप उसमें ण देखेंगे तो पुरानी हिंदी का ण है, ये र की तरह ण लिखा जाता था।
हम्म। हम्म।
बाद में फॉन्ट चेंज हो गया, पर मैंने इसको ऑथेंटिक रखा है अभी भी। और Radha ramanan जी का ये प्रसादी पटका सब जगह, तो ठाकुर जी जिसमें भगवान की गंध है, भगवान का प्रसादी है, वो आपके लिए लाया
सही है। चलो हम माथे से ऐसे चुचकार लेते हैं, है ना।
मैं। <laughs>
और <clears throat> सर आज की मतलब बहुत सारी चीज़ें मेरे को डिस्कस करनी है।
हाँ,
अच्छा, मैं पहले आपसे वैसे पूछूं, पॉडकास्ट जो कल्चर आज की डेट में स्टार्ट हुआ है, सहमत हो आप इन चीज़ों से?
अरे क्यों नहीं, ये तो पुरानी चीज़ है भैया। मैं तो ये कहता आया हूँ कि संवादों से ही तो शास्त्र आगे चले। एक्चुअल में क्या है, ठीक है, पॉडकास्ट नाम एक आ गई चीज़, एक्चुअल में तो दो लोग संवाद कर रहे हैं, एक जगह जिज्ञासा हो रही है और विचार दिया जा रहा है, दूसरा व्यक्ति उसका उत्तर दे रहा है, विचार कर रहा है, एक प्रकार से संवाद चल रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो पूरी भागवत क्या है, शुक परीक्षित का संवाद है, सूत शौनक का संवाद है, शिव पार्वती का संवाद ही तो राम कथा है।
हम्म। तो ये कल्चर अभी वाला या पुराना ही है?
अरे ये तो अनादि है, सदा सदा से ही है, हजारों साल से है।
बताओ इसके बारे में थोड़ा सा। हम्म।
बैठे बैठे जो लक्ष्मी नारायण संवाद कर रहे हैं आपस में, वही तो शास्त्र हैं। जो कृष्ण और अर्जुन ने संवाद किया, ठीक है, अर्जुन युद्ध के बीच में ऐसे स्टूडियो में नहीं था दो, पर था, था तो उसकी यही समस्या, और उसने केवल अपने लिए नहीं, समाज में हर व्यक्ति को ध्यान में रख के प्रश्न किए, तभी वो समाज के लिए रेलेवेंट है।
हाँ हाँ।
अगर अर्जुन ने पर्सनली क्वेश्चन किए होते तो उसकी पर्सनल प्रॉब्लम बुक होती, यूनिवर्सल गीता बुक नहीं होती, स्क्रिप्चर बन गया।
हम्म।
तो आज पॉडकास्ट के समय में भी तो आप हो या और भी जो लोग आ रहे हैं, उनका मुख्य बात तो ये कुछ आपकी जिज्ञासा है और कुछ जो आप समाज में एनालिसिस करके विषयों को देख रहे हो वो किसी जानकार व्यक्ति से कह रहे हो। और मज़े की बात ये है परम भैया, पूछने वाला भी इसमें कुछ पाता है, बोलने वाला भी कुछ पाता है। हम लोग इतने दिन से कर रहे हैं, बोलते बोलते हम लोगों को भी एहसास होता है, एक अनुभव बनता है कि ये चीज़ और ऐसे कही जा सकती है, ये चीज़ ऐसे और कही जा सकती है, और संवादों की दुनिया से शास्त्र आगे चलें। तो ये तो बहुत पुरानी चीज़ है। अब एक ज़रूर बात होती है, उसको एक टाइटल नहीं मिला था,
हम्म।
ये थी तो पुरानी परंपरा, पर एक संवादी परंपरा थी। पर ठीक है, एक पॉडकास्ट नाम से एक टाइटल मिल गया, जिससे एक ये पूरा एक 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 प्रकार से एक अलग जोनर चल पड़ा कि आप इस विषय से विषय को आगे रख सकते हैं।
हम्म। क्वेश्चन थोड़ा री मतलब अपने स्पिरिचुअल जर्नी से थोड़ा सा हटके है।
हाँ।
अभी हाल फ़िलहाल में मैंने आपकी एक रील देखी थी, बेस्ट फादर, आप बच्चों के साथ में वो बच्चों वाली स्कूटी चला रहे थे।
हाँ। हाँ।
हा? क्या फीलिंग थी सर? हाँ? क्या क्या मन किया उस समय पे?
ऐसा होता है, मैं है ना बड़ा नेचुरल हूँ, मेरे लिए स्पिरिचुअलिटी कोई प्रिटेंड करने वाली चीज़ नहीं है।
हम्म।
मैं बिल्कुल सहज, जैसा हूँ वैसा ही हूँ। मेरी कोशिश होती है मैं व्यासपीठ और व्यासपीठ से उतरकर बिल्कुल मैं मैं तुरंत वो वो लोड नहीं रखता सिर के ऊपर कि मैं कोई आचार्य हूँ, मैं ऐसा हूँ, मुझे कोई हिसाब सामने के हिसाब से अपने आप को प्रिटेंड करना है। मेरे आसपास वाले लोग मुझे बिल्कुल अच्छी तरह जाने। मैं आपके पास अपनी खुद गाड़ी चला करके आया, चाहता तो आगे एक पुलिस की पेट्रोल चल रही होती, पीछे दो चल रहे होते, चार बाउंसर मैं भी रख सकता, मुझे उसमें मज़ा नहीं आता। कहीं ज़रूरत पड़ती है तो करना भी पड़ता है, मुझे मालूम है, पर मैं बिल्कुल सहज रखता हूँ अपने आप को।
हम्म।
और आ, मेरे पिताजी की इस विषय में मेरे को ट्रेनिंग है, पूरे परिवार को मैं बहुत सहजता से उनके साथ होता हूँ। और जब व्यासपीठ पर होता हूँ तो व्यास का धर्म निभाता हूँ, और जब उतर जाता हूँ तो पिता का धर्म, पति का धर्म, पुत्र का धर्म, हर धर्म को अच्छे से निभाने का कोशिश करता हूँ, वेरी नेचुरल।
पिता का क्या धर्म होना चाहिए?
देखिए, पिता का सबसे बड़ा धर्म, अब आपने धर्म कहा है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सबसे बड़ा धर्म है कि अगर वो अपनी संतति को श्रेष्ठ संपत्ति दे रहा है तो श्रेष्ठ संस्कार भी दे। संपत्ति तो हर पिता दे देता है, वो तो शेर भी अपने औलाद को अपनी गुफा दे देता है।
हम्म।
पर जैसे शिकार करना शेरनी सिखाती है ना शेर के बच्चे को, ऐसे इंसान को हम फैसिलिटी दें, एजुकेशन दें, पर मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा संस्कार भी पिता को उसे देना चाहिए। यही पिता का सबसे बड़ा धर्म है कि खूब उपलब्धि के साथ साथ एथिक्स और वैल्यू भी वो उसको सिखाए।
ओके।
मुझे ऐसी चीज़ समझ, क्योंकि मैंने अपने जीवन में ये चीज़ देखी है। मेरे पास जो है मैं कहीं बाहर से नहीं गया, मुझे जो मिला अपने पिताजी से मिला है, दादाजी से मिला है, ये धर्म मुझे उनसे मिला है, जीवन उनसे मिला है, मैंने व्यवहारिक जीवन भी उनसे सीखा है, जो कुछ अर्थव्यवस्था मेरे आसपास चलती है वो भी मैंने उनसे सीखी है, और धर्म भी मैंने उनसे सीखा है।
ओके, अभी आपने बोला कि आप अगर सिक्योरिटी के साथ आते तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं आपको सिक्योरिटी होनी नहीं चाहिए because आप स्पिरिचुअल जर्नी कर रहे हो, एक हिंदुइज्म को कभी फील नहीं होता ऐसा?
हाँ, मुझे मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे को कोई, मैं, मेरे को ऐसा नहीं होता, कोई आवश्यकता नहीं है, मैं तो मस्त घूमता हूँ, तभी तो गाड़ी चला रहा था बच्चों के साथ, बाहर भी ले जाता हूँ कई बार, खुद ही चलाता हूँ, बिल्कुल सहज रहता हूँ।
हम्म।
मेरी ऐसे, मेरा ऐसा स्वभाव है, मैं, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आ, मतलब इन सब कारणों से व्यक्ति मुझे महत्व न दे, कोई दे तो जो मैंने अपने घर से पाया है, ये ज्ञान पाया है, ये जो कुछ अनुभव पाए हैं, कंटेंट, वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है।
ओके, लाइफ का सार क्या होना चाहिए, कैसी होनी चाहिए लाइफ?
देखिए, लाइफ का सार बहुत ये एक कैजुअल क्वेश्चन है और और कॉमन क्वेश्चन है।
हाँ, कॉमन क्वेश्चन है।
और एक और बात है, इसका कोई एक फंडामेंटल जवाब नहीं है।
हम्म।
इसको कैसे मैं एक लकीर खींच दूं? लाइफ का उद्देश्य लाइफ लाइफ जैसी होनी चाहिए, लिवेबल होनी चाहिए, फुल ऑफ लाइफ होनी चाहिए, मैक्सिमम पॉजिटिव होनी चाहिए। तो मैं इसको कई बार इस भाषा में कह देता हूँ कि शरीर की दृष्टि से लाइफ शरीर को स्वस्थ रखे, मन को शांत रखे, बुद्धि को ओजस्वी रखे और आत्मा को स्वतंत्र रखे। इन चारों की पूर्ति के साथ लाइफ को जीजिए, आप सक्सेस ऑफ लाइफ पा सकेंगे।
कलयुग में ब- राम भगवान को आत्मा माना गया है, आपने भी इस चीज़ पे काफ़ी सारी चीज़ें बताई थी, क्यों माना गया आत्मा?
नहीं, आत्मा माना गया है, मैं ऐसा नहीं कहूँ।
या कलयुग ही मतलब राम भगवान इस देश की आत्मा है, ये सही रहेगा पूछना।
हाँ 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 हाँ।
जी।
इस देश की आत्मा इसलिए क्योंकि राम यहाँ की एथिक्स को, यहाँ की वैल्यूज़ को, यहाँ के कल्चर को, हर प्रकार से एक भारतीय जीवन कैसे होना चाहिए उसको पूर्ण रूप से रिजेंबल करते हैं। हर एक कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लाइफ में, family life, professional life, personal life, उसके साथ साथ एक गुड हस्बैंड, एक गुड वॉरियर, एक एक प्रकार से मैं कहूँगा ट्रेजेडी मैनेजमेंट लाइफ में जब कभी एकदम ट्रेजेडी आके खड़ी हो जाए, डिफ़िकल्टीज खड़ी हो जाए, उस समय व्यक्ति का क्या एक्शन होना चाहिए, उसके अंदर कितना परोपकार, अच्छा धैर्य भी कितना धैर्य होना चाहिए कि आप सेवा करो पर आपका शोषण नहीं हो जाए।
हम्म।
ये सब हर पूरी राम कथा में इन सब का अनुपात बहुत अच्छे से डिसाइड होता है।
इसलिए इस देश की आत्मा है। राम समझाते हैं, एकम सद्विप्रा बहुधा वदंती यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। जहाँ नारी की पूजा होती है वहाँ देवता रमण करते हैं। राम जी समझाते हैं कि त्यागात शांति निरंतरम, जीवन में कई बार त्याग से ही शांति का अनुभव हो सकता है। ये सब जो वैल्यूज़ हैं यही आधार बनती है, एक रोल मॉडल की तरह देश को मिलता है, जिससे एक, एक प्रकार से राम इस देश की आत्मा की तरह अवस्थित होते हैं। वर्षों वर्षों से कोई भी राम से स्वतंत्र नहीं रह सका।
ओके।
कहीं ना कहीं राम आपके जीवन को स्पर्श करेंगे ही करेंगे।
बस त्याग तो रावण ने भी किए थे। राम और रावण के बीच का डिफरेंशिएट कैसे बताओगे? कैसे युद्ध जीता वो और रावण क्यों हारा?
रावण, रावण अपनी वजह से ही हारा और राम जी अपनी वजह से ही जीते। <laughs> एक बात होती है, देखिए मानव कौन है? पहली बात तो जो रावण है वो मानव है और जो राम है वो ईश्वर है। सबसे पहला गुण तो यही है।
हम्म।
वो राक्षस है, वो असुर है, त्याग है उसके जीवन में, पुजारी भी बहुत अच्छा है, पर उसके साथ साथ ना उसमें एक दोष है कि वो कामी है।
हम्म।
किसी दूसरे की पत्नी को अपना बनाने का प्रयास करना कहीं से भी वैल्यूड नहीं होता, कहीं से भी प्रमाणित नहीं होता। मूल बात तो यही है, और ये उसका सतत स्वभाव था, सतत स्वभाव था। कोई दूसरे की पत्नी मेरी हो जाए, ये आज के समय मॉडर्न होने वाला जमाना भी इस बात को स्वीकार नहीं कर सकता।
हम्म।
और उसने इस बात के लिए <coughs> अपनी पूरी राज्य को, अपनी पूरी परंपरा को दाव पे लगा दिया। इसको बोलते हैं कामांध होना आज की भाषा में। लंका वैसे भी संस्कृत में कटी से नीचे के स्थान को लंका बोलते हैं। ये ऐसा था, दस सिर तो थे पर वो दस के दस सिर अवगुण के थे। त्याग तो था, तपस्या भी थी, पर उस सबके पीछे का उद्देश्य क्या था? उस सबके पीछे का उद्देश्य था कि आ, मैं बड़ा हो जाऊं, मेरी आज्ञा सब माने, अभिमान, हाँ घमंड कह लीजिए, काम कह लीजिए, क्रोध कह लीजिए, लोभ कह लीजिए, मोह कह लीजिए।
हम्म। हम्म।
उसने अपने अपने भाई तक को लात मार के निकाल दिया। और राम जी ने, राम जी के भाईचारे को देखिए कि दुनिया में कोई ऐसा इतिहास मौजूद नहीं है कि एक भाई इतनी लंबी सेना लेकर आ रहा है दूसरे भाई को मनाने के लिए, और उसकी पादुका ले जाके चौदह साल तक प्रतीक्षा कर रहा है, और राम जी वापस लौटकर उस सिंहासन पर बैठ रहे हैं।
हम्म।
आज तक सुपर्णखा ने आके कितना प्रस्ताव दे दिया, राम जी ने उसके साथ बड़ा मर्यादित कई बार उसको निवेदन किया। ये कहाँ तक की स्थिति है? तो यही कारण है सब अपने ही आप को हराने के, आप जब हार रहे हैं जीवन में तो उसमें दो ही कारण होते हैं।
सबसे पहला कारण कि सामने वाला बलवान है, पर सामने वाले बलवान होते हुए भी आप इसलिए हार रहे हो क्योंकि आप अपने अवगुण को नहीं पहचान सके हो। आप स्वयं ही अपने हार के कारण हो सकते हो, कभी कोई दूसरा आपकी हार का कारण नहीं हो सकता। कहीं ना कहीं आपके अंदर छुपा हुआ दोष ही आपको हराता है। रावण के भीतर ये दोष छिपा हुआ था जिसके बदले में उसने सब कुछ कर डाला, और राम जी के भीतर वो गुण छिपा हुआ था, वो अकेले, एक तरफ पूरी सोने की लंका और एक तरफ अकेले राम जी। आप देखिए, अच्छा एक चीज समझो, राम चाहते तो किसी को भी पत्र भेज के बुलवा लेते उस समय कि सीता जी का हरण हो गया।
हम्म।
भरत को कहते तो भरत नहीं आता क्या सेना लेके? राम जी का गुण देखिए, उन्होंने उस समय सबसे पहले ऐसा व्यक्ति चुना जो इस तकलीफ को समझ सकता है। वो कौन था? सुग्रीव, क्योंकि he was also facing the same thing. उसकी पत्नी का भी हरण किया हुआ था बाली ने। सबसे पहले उसको एम्पावर किया, अपनी पूरी ऊर्जा बनाई, अपनी पूरी ताकत बनाई। और मैं तो एक ही बात कहूंगा, रावण के हारने का कारण काम है और राम के जीतने का कारण प्रेम है। लस्ट ने रावण को हरा दिया, लव ने राम को जिता दिया।
जब हम बात करते हैं जैसे स्पिरिचुअलिटी की, अब स्पिरिचुअलिटी में ध्यान लगाना, योग करना, this is part of spirituality. अगर ये मैं अब वैसे क्यूरियस मैं पूछ रहा हूँ कि रावण इतना तपस्वी था, योग करता था, और भक्तों में आज भी रावण का नाम सबसे ज्यादा आता है, लॉर्ड शिव का, कि सबसे बड़ा भक्त वो था।
हम्म।
तो ऐसी वो कौन सा गैप था कि उस चीज को वो पहचान नहीं पाया, क्यों घमंड आ गया उसमें?
देखिए, दो चीज समझिए, यहाँ लोग कंफ्यूज्ड हैं क्योंकि आप उनका प्रतिनिधित्व करके पूछ रहे हैं। उपासक होने में और धार्मिक होने में अंतर होता है
या मैं ऐसे बोल दूं, भक्ति और Andhbhakti में
ना। उपासक, भक्ति और Andhbhakti एक अलग विषय है।
हम्म।
You are a worshipper. Worshipper होने में, उपासक होने में और धार्मिक होने में बहुत अंतर होता है। पहले सभी उपासक हैं, कोई ना कोई कहीं ना कहीं उपासना कर ही रहा है। रावण भी उपासना कर रहा है, पर रावण धार्मिक नहीं है, रावण उपासक है।
हम्म।
एक चीज समझिएगा, रावण धार्मिक नहीं है, रावण उपासक है। और राम जी के लिए महर्षि वाल्मीकि लिखते हैं, रामो विग्रहवान धर्म, ये चलते फिरते धर्म के स्वरूप है। रावण अधार्मिक होकर रोज शिव पर जल चढ़ाता है, किस लिए? सीता मेरी हो जाए। राम जी धार्मिक होकर एक बार शिव की पूजा करते हैं, किस लिए? सीता मेरी हो जाए। अब बताइए, शिव जी तो कितने चक्कर में फंस गए, शिष्य की सुने कि मित्र की सुने? और सबको पता है कि शिव ने किसकी सुनी।
हम्म।
शिव तो राम के साथ ही खड़े हुए, क्योंकि वो धार्मिक हैं।
हम्म।
आपके पास धर्म शब्द का मतलब होता है वैल्यूज, स्वभाव, एथिक्स, धृति क्षमा दमोस्तेयम। धैर्य आप में कितना है, आप में जितना धैर्य है आप उतने धार्मिक हैं। आप कितना क्षमा कर सकते हैं आप उतने धार्मिक हैं। कितने आश्चर्य की बात है, कोई कोई आ, कोई घृणा थोड़ी ना करी राम जी ने रावण से, एक बहुत एक बहुत जेन्युइन शत्रुता करी, घृणा नहीं करी, द्वेष नहीं किया, जेलसी नहीं करी।
ये जेलसी थोड़ी ना थी राम जी के भीतर रावण के प्रति, उसने युद्ध किया।
युद्ध किया।
और युद्ध के साथ साथ मैं तो ये तक सुना है कि जब <coughs> मेघनाथ की मृत्यु हुई तब राम जी रावण के साथ खड़े होते हैं कि आज रावण लंका का युवराज मरा है। आप एक चीज बताइए, द्विविद नाम का बानर था, वो रावण के ऊपर रात में हमला करता था और राम जी उससे खींच गए।
हम्म।
आपका कोई फ्रेंड आपके शत्रु को रात में परेशान करे तो आपका तो बेस्ट फ्रेंड हो जाएगा वो।
हाँ बिल्कुल।
और राम जी तो द्विविद को कहते तू आज के बाद मेरे साथ लड़ना नहीं। क्या जबरदस्त ऐसी शत्रुता भी राम जी जैसी आज तक किसी ने नहीं करी।
हम्म।
क्या अद्भुत युद्ध लड़ा है। तो इस संदर्भ को हमें बड़ी गंभीरता से समझना चाहिए। रावण उपासक है, आर you a worshipper और धार्मिक, these are two very different things.
And what is the difference between both of the words? Like
देखो, वर्शिपर मतलब उपासना करना, किसी की पूजा करना, इच्छा कामना से किसी को प्रसन्न करने की कोशिश करना।
इच्छा ओके
आज ज्यादातर 99% लोग उपासक हैं।
धार्मिक नहीं है।
हाँ, धार्मिक होना होता अलग बात है। उपासक है, आप एक मंदिर जा रहे हैं, दूसरे मंदिर, आपको पता चला यहाँ से कामना पूरी थी, यहाँ चले गए, फिर पता चला यहाँ से नहीं यहाँ से होती तो आप वहाँ चले गए, वहाँ से नहीं वहाँ से होती तो वहाँ। हो सकता है कि कोई एक जगह पूर्ण रूप से समर्पित हो, पर वहाँ भी इसलिए समर्पित है क्योंकि कामना पूरी हो रही है उसकी।
But end of the day हाँ।
ये अलग चीज है, कामना कैसी है ये अलग चीज है।
ओके।
उपासना का मतलब है लेन देन, मैंने आपके लिए अच्छा काम किया, आपने मेरे लिए अच्छा काम किया, बात खत्म हो गई। ऐसे समझिए, आपने एक, एक टैक्सी ड्राइवर को हायर किया, उसको आपने पाँच हजार रुपये पे किए कि तू वृंदावन ले जा। अगर वो बीच में थोड़ा सा झपकी लेता रहा, बार बार रोक रहा है, धीरे चला रहा है, तो आप उसको डांटेंगे, I have hired you, मैंने तुझे पे किया है, तू अच्छे से सर्विस दे। और वहीं अगर आपका कोई पुराना ड्राइवर है जो चालीस साल से आपके यहाँ काम कर रहा है और आप उसके साथ जा रहे हैं, और अगर वो थोड़ी नींद ले रहा है तो आपका उसके प्रति ऐसा उसको निकालेंगे नहीं, भाई थोड़ा पानी पी ले, तो क्योंकि इमोशन है।
हम्म।
ऐसे ही भक्ति भी ये दो प्रकार की है। सकाम भक्ति, आपने देवता को प्रसन्न किया, देवता ने आपकी चीज दे दी, जो आपको चाहिए आपकी दे दी। अब उसका परिणाम क्या होगा ये आप जानिए, अच्छा होगा बुरा होगा। पर अगर प्रभु के साथ हमारा संबंध बन जाता है, पुराना व्यक्ति है, तब भगवान हमारी कई बार भूलों को भी स्वीकार करते हैं और हमें अच्छा मार्गदर्शन करते हैं। ये दोनों बिल्कुल स्वतंत्र चीजें हैं। उपासना का मतलब है कि जो आपको पसंद है हम वो प्रकार की आपकी पूजा कर रहे हैं, मेरी ये इच्छा पूरी हो जाए, मेरी ये इच्छा पूरी हो जाए, मेरी ये इच्छा पूरी हो जाए। एक डॉक्टर ने मुझको बुलाया अपनी क्लिनिक पर और बोला, महाराज जी आशीर्वाद दीजिए, अ, मैंने ना दस करोड़ का लोन लेके क्लिनिक खोला है, ऐसी आशीर्वाद दीजिए कि एक साल में मेरा लोन चुक जाए।
हम्म।
मैंने कहा तू आशीर्वाद मांग रहा है कि श्राप मांग रहा है, पूरी दिल्ली को बीमार होना पड़ेगा। <laughs> आप बात समझिए, बात तो एक पॉइंट तक तो ठीक है, पर दूसरे पॉइंट पर कितनी ट्रेजेडी है कि कितने लोग बीमार पड़े तब आपके पास आए।
हम्म।
आशीर्वाद मांगना है तो ये आप मांगिए कि मेरी क्लिनिक पर जो आए वो निरोगी होकर जाए।
राइट।
ये दो चीज़ें अलग अलग हैं। अगर आप ये मांग रहे हो कि मेरे क्लिनिक पर जो आए और वो बिल्कुल निरोगी होकर जाए, मैं उसका बीमारी समझ सकूं, उसका इलाज कर सकूं, मैं आदमी की अपेक्षा पूरी कर सकूं, तो आप धार्मिक हैं। और आप ये चाहते हैं कि महाराज जी आशीर्वाद दीजिए कि मेरा एक साल में लोन चुक जाए, दस करोड़ रुपए का मेरा टर्नओवर बन जाए, तो आप उपासक हैं।
समझ गया मैं।
<laughs>
राम भगवान और महादेव का क्या रिश्ता था? क्या रिलेशनशिप था?
दोनों देखिए, महादेव से पूछो कि आपका राम से क्या संबंध है, वो कहेंगे मेरे प्रभु हैं।
तो राम के गुण हाँ। <laughs> हम्म।
और राम से पूछो आपका महादेव से क्या संबंध है, वो कहेंगे ये मेरे प्रभु हैं। दोनों एक दूसरे के स्वामी हैं, दोनों एक दूसरे के से, मूल बात यह कि दोनों एक दूसरे के मित्र हैं, दोनों एक दूसरे के। और सही बात तो यह है कि राम तो सबके ईश्वर हैं, शिव भी राम का स्मरण करते हैं, राम भी शिव का। ये रहस्य को जो जान ले वो तो पूरे ब्रह्मांड के सत्य को जान लेगा। ये संबंध ऐसा ही है जो संबंध संचालक का और प्रलयात्मक का है।
हम्म।
ये संबंध ऐसा ही है जैसे ये माइक का और ये तार का है। <laughs> ये दोनों अपनी अपनी व्यवस्था में अपनी अपनी ऊर्जा में लगे हुए हैं। शिव अपने हिसाब से प्रलय की स्थापना कर रहे हैं और राम अपने हिसाब से संचालन की स्थापना कर रहे हैं। इसको तो शास्त्र ने निश्चित किया, एक संचालन करना और एक प्रलय करने के वाले व्यक्ति के बीच में जो तालमेल होना चाहिए वही राम और शिव के बीच में है।
इसको कोई समझ नहीं पाएगा।
कोई समझ नहीं पाएगा, समझ भी जाएगा तो कल्पना करेगा। समझने योग्य इतनी बात है कि राम से पूछो कि आपके शिव कौन लगते हो, कहेंगे मेरे रामेश्वर लगते। रामेश्वर शब्द के भी दो अर्थ हैं, राम यस्य ईश्वरः इति रामेश्वरः, राम जिसके ईश्वर हैं उसको रामेश्वर कहते हैं। और दूसरा अर्थ है राम का जो ईश्वर है, रामस्य ईश्वर, राम का जो ईश्वर है उसको रामेश्वर कहते हैं। अब ये दोनों एक दूसरे के उपासक हैं, ये तो प्रभु की लीला है,
हम्म।
ये तो एक दूसरे की एक दूसरे रूप में उपासना कर रहे हैं, ये तो उनकी आपस में लीला है। जैसे ऐसा समझिए, कई बार मैंने देखा है कि कोई एक महात्मा था मस्त, इससे शायद मैं आपको आपका जवाब दे सकूं।
जी।
एक महात्मा था बहुत मस्त, फक्कड़ महात्मा, फक्कड़ महात्मा। तो अब हालांकि दुनिया वाले ऐसे आदमी को पागल कहेंगे, पर साधक समझेगा कि ये मौज में बैठा है। तो मैंने देखा वो एक बार वृंदावन में बैठा था एक स्थान पर परिक्रमा के आगे। तो ए, एक एक वो जो पत्थर के नहीं बन जाते बैठक जैसी सड़क के किनारे चेयर वैसी थी।
हम्म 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 हम्म।
तो वो पहले उस तरफ कुछ बैठता और इधर देख के कुछ बोलता, फिर इस तरफ आके बैठता, फिर उधर देख के कुछ बोलता, फिर उधर जाके बैठता, फिर उधर देख के पूछता। मैंने कहा महात्मा ये क्या कर रहा है?
तो बोला महाराज जी मैं ऐसा स्मरण कर रहा हूँ कि शिष्य बैठकर प्रश्न पूछ रहा है और गुरु बैठकर उत्तर दे रहा है। तो एक ही महात्मा अपनी मस्ती में एक स्थान पर शिष्य बनकर प्रश्न पूछ रहा था और दूसरे स्थान पर गुरु बनकर उत्तर दे रहा था। ऐसे एक ही तत्व राम रूप में भी प्रकट हो रहा है, एक ही तत्व शिव रूप में भी प्रकट हो रहा है।
<laughs>
मूलतः तो सब बात एक ही है।
नाम बड़ा है या रूप?
नाम बड़ा है, क्योंकि नाम से रूप हृदय में प्रकट हो सकता है।
हम्म।
नाम ही सदा बड़ा है, ये तो शास्त्र ने ही कहा है। आप जैसे ही नाम का स्मरण करोगे तो हृदय में रूप प्रकट हो सकता है। कई बार रूप का स्मरण करोगे तो हो सकता है नाम प्रकट न हो। एक श्रृंखला है, जैसा नाम सबसे मूल बीज तो नाम ही है। नाम प्रकट होते रूप प्रकट होता है, रूप प्रकट होते ही लीला प्रकट होती है, लीला प्रकट होते ही धाम प्रकट होता है, धाम प्रकट होते ही गुण प्रकट होता है। तो नाम धाम रूप लीला गुण सबसे बड़ा नाम है।
ऐसा बोला भी जाता है कि अ, मैंने कहीं पे पढ़ा था कि अ, राम नाम जपने से कि प्रभु आपके हृदय में ही आ जाते हैं, वो उस समय भूल जाते हैं कि तुम अच्छे हो या बुरे हो।
हाँ। हाँ, बिल्कुल सही बात है।
इस पे क्या आपका वो है, मतलब इस पे कुछ बता सकते हो आप?
क्यों नहीं बता सकता?
न, कि नाम को चैंटिंग करने से क्या हो सकता है एक इंसान के अंदर?
कुछ सब कुछ हो सकता है, जो वो न चाहे वो भी हो सकता है। देखिए, ऐसा समझिए कि साइंस ने एक बात कही है, आपका जो आपका जो शरीर है हर सात साल में बदलता है, उसमें चेंजेस आते हैं।
हम्म।
मैंने एक दो कथाओं में ये बात कही है। ग्यारह साल में आपका मन बदलता है। जब बच्चे का मन अलग होता है, टीन एज में आते ही थोड़ा मन चेंज होने लगता है। फिर ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के बाद में फिर देखिए मन की इच्छाएं बदलती हैं। थर्टी टू थर्टी थ्री के पास फिर मन की इच्छाएं बदलती हैं। हर ग्यारह साल में मन में एक अलग सी चेंज आते हैं, वर्तुल बदलता है। हर पच्चीस साल में बुद्धि बदलती है। तभी हमारे यहाँ वानप्रस्थ, गृहस्थ इस प्रकार के आश्रम निश्चित किए गए। पच्चीस साल में बुद्धि बदलती है। हर सौ साल में अनुमानित शरीर बदल जाता है, आत्मा तो नहीं बदलती।
हम्म।
आज कोई कीड़ा है, कोई मनुष्य है, कोई स्त्री है, हर सौ साल में उसका शरीर बदलता है। तो इस प्रकार से क्रम है। एक चीज है हमारे अस्तित्व की जिसको हम बोलते हैं चित्त।
चित्त।
चित्त, चित्त, चित्त अंतःकरण में सबसे नीचे है।
ओके।
पंचकर्मेंद्रियां, ज्ञानेंद्रियां तो सब ऊपर है।
हम्म।
इसके भीतर क्या है? अंतःकरण। अंतःकरण में सबसे आगे है मन, फिर बुद्धि, फिर अहंकार, फिर चित्त।
तो चित्त सबसे नीचे है, और चित्त क्या करता है? चित्त करता है परम जी, जन्म जन्मांतरों के संस्कार उस चित्त में होते हैं जो मनुष्य जीवन के साथ ट्रेवल करते हैं। जैसे आप कभी सपना देखिए कि आप चिड़िया बन के उड़ रहे हैं, तो आप तो कभी चिड़िया नहीं बने, आपने कभी अनुभव नहीं लिया, पर किसी जन्म में अगर चिड़िया बने थे तो उसका संस्कार आपके चित्त में फीड है,
हम्म। हम्म।
इसलिए आप सबकॉन्शियस माइंड से वैसा अज्यूम कर लेते हैं। तो एक चीज मैं ये आपको क्यों समझा रहा हूं, इस पूरी दुनिया में केवल भगवान का नाम है जो चित्त को शुद्ध कर सकता है, उसके अलावा कोई साधन नहीं है जो सीधा वहां जाके अटैक करता है। चैतन्य महाप्रभु ने अपने शिक्षाष्टकम में कहा है, चेतो दर्पण मार्जनम। और मैं निवेदन करूं, चित्त को बदलने में सात जन्म लगते हैं।
ओके।
शरीर बदल जाता है सौ वर्ष में हमारा लगभग, और शरीर तो हमारा बदल जाता है हर सात साल में, I am sorry, शरीर बदल जाता है सात साल में, मन बदल जाता है ग्यारह साल में, बुद्धि बदल जाती है पच्चीस साल में।
हम्म।
हमारा जन्म ये जिसको हम अहंकार कहते हैं, अहंकार बदल जाता है सौ साल में। ये अहंकार है कि मैं पुरुष हूँ, कि मैं स्त्री हूँ, कि मैं पशु हूँ, जो एग्जिस्टेंस है हमारी वो बदल जाती है सौ साल में। और चित्त को बदलने में सात जन्म लगते हैं। इसलिए आपने देखा हो ना, कई बार शादियों में कहा जाता है सात जन्म का रिश्ता। ये सात जन्म, सात जन्म हमारे यहाँ बहुत बार आया है।
हाँ, आता, बहुत बार आता है।
हाँ, बहुत बार आया है, बहुत आम है। ऐसा कहते हैं घर में भक्त पैदा हो जाए तो सात पुश्ते तार देता है।
हम्म।
तो ये शब्द कहाँ से आया, वो चीज कहाँ से कंट्रोल कर रही है? चित्त से। और चित्त को पवित्र होने में, चित्त को बदलने में सात जन्म, सात जन्म का स्टोरेज है चित्त में, मिनिमम सात जन्म। एकमात्र राम नाम कृष्ण नाम ऐसा है, एकमात्र हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये नाम ऐसा है जो आपके चित्त को जाके अटैक करके क्लीनिंग शुरू करता है वहां से।
हरे राम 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 हरे।
योग का अभ्यास ना सबसे पहले शरीर पर प्रभाव लाता है, इसलिए आप थोड़ा बेटर हेल्दियर फील करना शुरू करते हैं। पर नाम का प्रभाव चित्त पर प्रभाव लाता है, शरीर तक पहुंचते पहुंचते उसको समय लगता है। इसलिए कई बार आदमी उसको नॉर्मल समझ लेता है, नॉर्मल नहीं है वो, तो बहुत इंटरनल सर्जरी है जो अंदर से शुरू कर रही है। दीवार के ऊपर मॉइस्चर हो जाए, आप ऊपर से पेंट ठीक कर दीजिए, कितना अच्छा लगेगा, पर तीन महीने बाद फिर आ जाएगा। प्लास्टर ठीक करिए तो छः महीने बाद आ जाएगा, ईंट ठीक करिए तो एक साल बाद आ जाएगा, पर पाइपलाइन ठीक कर दीजिए। तो संस्कार तो चित्त में है ना। इसलिए मैं आपसे निवेदन करूं, गुरुजी की कृपा से मैंने दर्शनों में ज़्यादातर सबको देखा है, कुछ बहुत योग का भी अभ्यास किया और बड़े-बड़े योगियों से भी भेंट करी है। सब करने के बाद में मैं स्वयं इस निष्कर्ष तक पहुंचा हूं। और मेरा निष्कर्ष छोड़िए, योगियों के सम्राट महायोगी और आदि योगी शंकर अपनी पत्नी से कह रहे हैं, पत्नी से तो कोई झूठ नहीं बोल सकता, दुनिया में कितनी भी नौटंकी कर ले, स्वयं उनके मुख से कह रहे हैं, उमा कहूं मैं अनुभव अपना, सत हरि भजन जगत सब सपना।
हम्म। हम्म।
शंकर भगवती से कह रहे हैं इस पूरी दुनिया में सब सपना, अगर कोई सत्य है तो केवल हरि का नाम सत्य है। यही नाम का प्रभाव है।
कलयुग का सत्य क्या है?
कलयुग का सत्य यह है कि सब कुछ कल है, यस्टरडे एंड टुमारो।
हम्म।
<laughs> कल। कलयुग का सत्य ये, वैसे कलयुग में सब कुछ असत्य है, अगर कलयुग में भी कोई सत्य है तो भगवान का नाम ही है। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतर ही पारा।
हम्म।
कलयुग का सत्य यह है कि यहाँ असत्य को सत्य समझा जाता है।
भगवान का स्वरूप कैसा है?
भगवान का स्वरूप वैसा है जो ये आंखें नहीं देख सकती, जो ये कान नहीं सुन सकते।
महसूस किया जा सकता है?
बिल्कुल किया जा सकता, उनकी कृपा से तो देखा भी जा सकता है। हमारी ताकत से कुछ नहीं किया जा सकता, उनके अनुग्रह से तो यहीं प्रकट हो जाए। नजर मिल जाए तो सब कुछ भगवान है, और नजर न मिले तो मूर्ति में भी भगवान नहीं है। आदमी मंदिर से निकला, मैंने पूछा मंदिर में कौन था, बोले मिसेस गुप्ता थी, मिसेस शर्मा थी, मिसेस परम थी। ना वो मिसेस राम को देख सका, ना मिसेस कृष्ण को देख सका, ना उसको शिव।
हम्म।
आप मंदिर से कोई निकले ना, दरवाजे पे पूछिएगा बिहारी जी ने कौन सी पोशाक पहनी थी, राम जी ने क्या रंग के, आप आप दर्शन करके आए ना छह घंटा लाइन में लग के, बताइए कौन से कौन से कौन सा हीरा था गले में। तो हम देखने क्या गए थे, किस चीज़ का हम आडंबर कर रहे हैं। नज़र मिल जाए तो कण कण में शंकर है, कण कण में उसका अनुभव है, चारों तरफ भगवान है, इंद्रियातीत है उसका अनुभव। इसलिए इंद्रिय से परे जाके उसका अनुभव करना पड़ेगा।
महाराज जी, जैसे तीर्थ स्थल पे मैं भी बहुत जाता हूँ। तीर्थ स्थल पे जाके हम जो अभी देखने वाला आपने बताया ना, हमें ना कुछ क्षण लगते हैं भगवान से, भगवान मतलब अपनी आंखों से ऐसे भगवान को देखने में। बट तीर्थ स्थल पे इतनी भीड़ भाड़ जगह होती है तो कहीं ना कहीं ना मन भटक जाता है। उस सिचुएशन में कैस क्या करना चाहिए मनुष्य को?
देखिए, संतों ने एक बात कही है कि तीर्थों को आंखों से नहीं कानों से पहले देखना चाहिए। जब कानों से देखने से मेरा मतलब क्या है कि जब आप उस स्थान के विषय में जानेंगे, संतों से उसकी महिमा जानेंगे, उसके विषय में जानना शुरू करेंगे, तब आप इन चीज़ों को अवॉइड करेंगे, इन चीज़ों से फ्री होंगे।
हम्म।
आप जब कोई केला खरीदते हो तो छिलके का भी उतना ही दाम देते हो, पर छिलका उतार के फेंकते हो ना, और फिर केला खाते हो ना।
राइट।
इसी प्रकार से हर तीर्थ में ये सब होती है, सब जगह भीड़ होती है।
हम्म।
मैं अभी किसी कथा में कह रहा था अपनी कि आप एक सेलिब्रिटी आया, कितनी भीड़ होती है, उसके बाद सेल्फी खिंचाने के लिए आप कितने धक्के खाते हो, उसके बाउंसर आपको धक्का देते हैं, आपकी बेइज्जती करते हैं, आपको हटाया जाता है, वो भी मुंह बना के आपके साथ सेल्फी खिंचाता है, अनइंटरेस्टेड, और फिर भी आपको कोई परेशानी नहीं होती।
हम्म। ये तगड़ा एग्जांपल दिया आपने।
हाँ, और कितना फील प्राउड करता है आदमी, और पूरी घर और फ्रेंड्स और फैमिली को दिखाता है कि देख मैंने फलाने एक्टर के साथ फ़ोटो खिंचा ली।
<laughs> हम्म।
तो क्यों ऐसा है? क्योंकि उसका आकर्षण है। क्यों ऐसा है? क्योंकि हम जानते हैं कि उसने क्या क्या किया है, हमारे लिए वो रोल मॉडल है। और मंदिर में चार भी आदमी खड़े हो, ये भीड़ है, अरे ये कैसे जाएं, यहाँ गर्मी है। मैंने देखा है एक आई एप्पल का फ़ोन लॉन्च होता है चाइना और जापान में, तीन दिन पहले लाइन लग लगा के खड़े हो जाते हैं, फिर कोई नहीं भीड़ नज़र आती आदमी को, न पानी देखते हैं न खाना देखते हैं, फिर कोई भीड़।
फैक्ट, बिल्कुल बिल्कुल।
ये बहाना मत मारिए, राम जी के विषय में जानिए, कृष्ण के विषय में जानिए। अयोध्या क्या है? दुनिया की सबसे पहली नगरी है अयोध्या। फर्स्ट कोई भी एक सिविलाइज्ड सिटी इस पूरे ब्रह्मांड में कोई स्टैब्लिश की थी किसी मानव ने, मनु ने, तो अयोध्या है। आपको सच बात बताऊं, पूरी धरती के जितने मानव हैं वो मूल अयोध्यावासी हैं, क्योंकि पहली कोई सिटी बनी थी ना, जिसको हम सिटी कह सकते हैं, first city on the planet, वो अयोध्या है।
हम्म हम्म।
शास्त्रों में वर्णन है, इतनी चौड़ी, इतनी बड़ी, यहाँ ऐसे मानवेंद्र मनु के द्वारा स्थापित की हुई कौशल जनपद में अयोध्या नाम की नगरी है। काशी को भी पुराना कहा जाता है, पर काशी मानव ने नहीं बनाई है, काशी तो नारायण ने बनाई है।
नारायण
काशी तो इस धरती की नहीं है। वृंदावन को मानव ने नहीं बनाया, ये तो स्वयं राधा करावचित पल्लव बल्लरी के राधा रानी ने अपने हाथ से एक एक पत्ता लगाया वृंदावन का। जैसे कोई पेंटर अपने हाथ से किसी घर को सजाने के लिए एक एक फूल बनाता है ना, ऐसी राधा रानी का एक एक वृंदावन का एक एक पेड़ राधा रानी ने लगाया, एक एक पत्थर, एक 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 फूल, एक एक कुसुम, एक एक घास राधा रानी ने लगाई है। पर किसी मानव के द्वारा अगर धरती पर पहली कोई सिविलाइज्ड टाउन स्टैब्लिश किया है तो वो अयोध्या है। आप जब उसकी महिमा सुनेंगे, उसकी गरिमा सुनेंगे, आप जब उसके विषय में जानेंगे। अभी क्या हुआ, मेरा एक प्रोग्राम चल रहा था, एक बड़ा भारी वीआईपी आया, तो कौन था लोग उसको जानते नहीं थे, वो भी बड़ा सिंपल था। अब लोग चल रहे हैं, उसको धक्का भी दे रहे हैं, वो पीछे भी चला गया। थोड़ी देर में मैंने परिचय दिया कि ये फलाने फलाने अधिकारी हैं, बहुत बड़े वहाँ के वो हैं। जैसे ही पता चला तो उसको एकदम महत्व मिलने लग गया, लोग आगे आने शुरू हो गए, फोटो खिंचाना शुरू हो गए। तो यही महत्व का, इसलिए कथाओं की ज़रूरत है। इसलिए हम लोग तो जा जा के इतना इतना सब ढोल ताशे पीट रहे हैं, सब जगह महिमा गा रहे हैं।
हम्म।
उस महिमा से पता चलता है कि उस जगह की गरिमा क्या है। इसलिए पहले कानों से देखिए, कानों से उस विषय में जब जानेंगे तब आप उसका आनंद ले सकेंगे। ये तो सब छिलके हैं ऊपर के, क्या भीड़ मैटर करती है? ये कोई भीड़ है? जब कहीं ना पोस्टर लगा था, ना जब कोई प्रचार था, ना कोई यूट्यूब लाइव टेलीकास्ट था, जब भागवत की सबसे पहली कथा जंगल में की गई थी तो अट्ठासी हजार शौनकादि ऋषियों ने सुनी थी।
ओके।
आजकल क्या भीड़ होती होगी, पोस्टर लगा लगा के लोग नहीं आते कई जगह तो। इसलिए भीड़, ये होना वो होना, ये सब छिलके हैं, इन छिलकों को उतारिए, बढ़िया से बढ़िया छिलका उतारिए और उसका असली गूदा लेना सीखिए, उसका रस लेना सीखिए और संतों की संग करके तीर्थ और धाम में जाइए।
एज अ टूरिस्ट मत जाइए, भक्त जाइए, तब आपको अब भक्त हो, धार्मिक बन के जाइए, उपासक भी बन के जाना हो तो चलो कम से कम हृदय में भक्ति तो लेकर के जाइए, तपस्या की दृष्टि से जाइए।
धार्मिक बन के जाना, उपासक नहीं बना, धार्मिक बन के जाए। हम्म।
अगर आप एज अ टूरिस्ट जा रहे हैं तो आप भगवान से थोड़ी ना मिल सकते हैं।
बिल्कुल। अभी आप राम मंदिर गए थे?
जी।
कैसी एनर्जी है वहाँ की सर?
अरे अद्भुत है, मैं क्या बताऊं, मैं तो बदल गया पूरी अयोध्या। जब जब सबसे पहले गया था बहुत वर्षों पहले, तो मन में पीड़ा हुई थी, क्योंकि राम जी अयोध्या बड़ी उपेक्षित थी, राम जी टेंट में बैठे थे, छोटा था, लगभग इस बात को 20-22 साल हो गए होंगे, फिर नहीं गया।
बताओ ना थोड़ा सा वहाँ के बारे में। क्यों?
उसके बाद में जब भूमि पूजन हुआ और देश के केवल 100-200 लोग निमंत्रित थे, जिसमें 40-45 धर्मगुरु निमंत्रित थे, तो चैतन्य महाप्रभु की परंपरा का प्रतिनिधित्व करता हुआ मैं ये दास भी गया था, मेरा सौभाग्य था।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दिन मैंने देखा तो एक शुरुआत सी हुई थी, उस दिन कुछ कुछ स्पंदन से शुरू हुए थे, ऐसा लगा था कि कुछ होना है अब। पर उस समय की नगरी भी अभी बहुत ऊहापोह में थी। ठीक है, लोगों में अभी भी कंफ्यूजन थे, भूमि पूजन तो हो गया, क्या होगा, कैसे होगा। मुझे भी आश्चर्य था कि मंदिर बन सकेगा कि नहीं। और जब मैं इस बार 22 जनवरी के आयोजन में एक दिन पहले पहुंचा, जैसे लैंड किया सबसे पहले तो तो मैं सबसे पहले तो अपने आसपास वालों से पूछा कि कहीं दूसरी जगह तो नहीं ले आए हो, ये कहाँ ले आए हो आप?
हम्म। <laughs> हाँ।
<laughs> ये तो बड़े से बड़े शहर, बड़ी से बड़ी व्यवस्था, और बड़ी बात है एक बहुत अद्भुत डिविनिटी, एक एक यूनिवर्सल पॉजिटिविटी वहाँ पर मौजूद थी।
हम्म।
अब दुनिया में one of the top famous cities में अयोध्या का नाम आता है, जो किसी को नहीं जानते थे। आज अमेरिका जानता है अयोध्या किसको कहते हैं, आज यूरोप जानता है अयोध्या किसको कहते हैं, आज पूरा भारत जानता है। मेरा दुर्भाग्य, आप अभी भी सड़क चलते किसी बच्चे को आज दो तीन चार महीने पहले पूछ लेते तो शायद नहीं बता सकता था अयोध्या कौन है। इस समय पूरा देश जानता है अयोध्या कौन है।
हम्म, देश जानता है। मूर्ति की महिमा कैसी है? मैंने तो फोटो में ही देखी थी, मतलब आंखों में ना ऐसे आंसू से आ गए मेरे सीरियसली देख के।
अरे मैं क्या बताऊं, मैं तो एक बार और एक गजब, हम लोग वहां बैठे, कोई रो रहा, कोई हंस रहा, कोई नाच रहा, क्या प्राण प्रतिष्ठा, क्या विग्रह, अनूठा विग्रह, बालक राम, लगभग 7-8 वर्ष की आयु है, दुनिया में ऐसा विग्रह दूसरा नहीं है।
हम्म।
और गजब की बात यह, जो जैसी भावना ले जा रहे, जैसे तुलसीदास जी ने लिखना, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिह तैसी, जिसकी जैसी भावना है। और बड़ा अद्भुत विषय है। धनुष बाण न देखें तो मुझे तो लगता है हमारे कान्हा जी खड़े। <laughs> कई बार मुख देखो तो कान्हा जी, धनुष बाण लेके देखो तो विश्वामित्र के साथ जो राम जाने को तैयार हुए, मुझे तो कई बार ऐसी ऐसी अनुभव, अभी तो ब्याह नहीं हुआ है ना, अभी शादी नहीं हुई है, विश्वामित्र आ गए तो धनुष बाण लेके राजर्षि राजकुमार के वेश में जो प्रभु राम तैयार होने को तत्पर हैं, ऐसा भी लगता है।
हाँ। हम्म। हाँ। शादी नहीं है।
पीछे का जो परिकर है वो साउथ इंडियन फॉर्मेट में आया है। सामने आप देखिए तो क्या उनका मुख है, क्या उदर है, क्या आभूषण है, अद्भुत है। मुझे ऐसा लगता है कि ये विग्रह इंसान ने नहीं बनाया है, खुद राम ने ही बनाया है।
है ना?
खुद राम ने ही राम, क्योंकि भगवान ही भगवान को बना सकते हैं
बिल्कुल।
और कौन बना सकता है। ऐसा अनुभव, ऐसे आंखें तो ऐसी हैं कि नज़र पड़ जाए तो कोई दोबारा भूल नहीं सकता।
सीरियसली
आकर्षण है, चुंबक है। और यही सनातन धर्म का चमत्कार है। आप देखिए, एक पत्थर कहीं पड़ा था कोने में, देखिए किसी पर्वत में होगा, पर वो लाया एक शिल्पकार ने उसको, फिर उसके बाद उसको पूजाओं को करके उसमें वो शक्ति का संधान किया कि आज वो शिलाखंड जब परमात्मा के रूप में प्रकट हुआ तो ब्रह्मांड के लिए आकर्षण का केंद्र बन गया।
तो जो मूर्ति में पत्थर यूज किया गया है वो कुछ स्पेसिफिक जगह से लेके आए हैं या कैसे?
ऐसा उस समय प्रसंग चला था कि शालिग्राम जी आए, पूरा यात्रा गई, ये गई।
हाँ। हम्म।
अब इस विषय में तो वहीं के प्रबंधक लोग या मूर्तिकार आपको बता सकता है।
हम्म।
बड़ी बात पत्थर की नहीं है, बड़ी बात तो प्रेम की है।
प्रेम की है।
प्रभु पत्थर से प्रकट नहीं होते, प्रेम ते प्रकट होई मैं जाना। प्रभु पत्थर से थोड़ी ना प्रकट होता है, प्रभु तो प्रेम से प्रकट होता है।
हम्म।
प्रेम हो जाए तो हर सामान्य से विग्रह में भी ईश्वर का अनुभव होने लगता है। इतने मैं समझता हूँ कि उस इतने वर्षों में, 500 वर्षों में जो स्ट्रगल्स हुई हैं, इस पूरी धरती पर उत्तर से लेके दक्षिण तक हर एक एक महापुरुष जो धर्म के लिए लड़ा है, जिसने सत्य के लिए, जिसने अहिंसा के लिए, जिसने किसी स्त्री की रक्षा के लिए, इस देश की रक्षा के लिए, उन सबों ने जो योगदान दिया है, उनकी जो चेतना है, उनकी जो सोल होगी, वो सब जब एक साथ कंबाइन की होगी तो सुप्रीम सोल, वो आत्माएं जब मिली होंगी तब परमात्मा राम की मूर्ति अयोध्या में बैठी होगी। ये मेरे देखने का नजरिया है। ये किसी पत्थर से नहीं बने, ये भारत की हजारों साल के जिन जिन लोगों ने वो जो स्वतंत्रता के लिए लड़े, वो सभी चेतनाएं, वो सब जो अभी भी बॉर्डर पर खड़े हैं, जो जिन्होंने पिछले पचास साल से देश के लिए युद्ध लिया है, जिसने किसी स्त्री की रक्षा के लिए अपने प्राणों को लगाया होगा, जिसने किसी बच्चे को बचाया होगा, जिसने धर्म की रक्षा की होगी, जिसने किसी वृद्ध की रक्षा की होगी, किसी भी, ये सब जितनी त्यागी परहित से युक्त जितनी आत्माएं थीं, ये किसी एक योग बना कि ये सब मिल गई।
बिल्कुल। हम्म।
और जब ये सब मिल गई तो परमात्मा राम की मूर्ति सामने प्रकट हो गई।
और एक छोटा सा वर्ड है वो प्रेम।
अब प्रेम से ये हो सकता है।
प्रेम से ही सारा कुछ हुआ है। महाराज जी, यम का क्या रोल है?
देखिए, यम दो शब्दों को कहते हैं। योग में भी यम आता है, यम नियम, एक तो वो चीज़ है।
हम्म।
एक है Yamraj, जिनको धर्मराज भी कहा जाता है। तो Yamraj कौन है? जो संपूर्ण नरकों के अधिष्ठात्र हैं। कहने का मतलब शिव तो पूरे अस्तित्व, पूरे ब्रह्मांड, इवन यम के भी, इवन यम के भी प्रलयंकर हैं।
हम्म।
ऐसा दोनों की स्थिति अलग है। शिव तो संपूर्ण अस्तित्व को प्रलय करते हैं। अच्छा, प्रलय को भी डिस्ट्रक्शन नहीं कहते, ये कंफ्यूजन है।
ओके।
प्रलय का मतलब डिस्ट्रक्शन नहीं है। प्रलय अगर इस नॉर्मल भाषा में मैं समझाऊं, एक बीज को जमीन में लगाओ, उसमें प्रलय होती है।
हम्म। रूप हो गया ना एक तरह का।
नहीं नहीं, प्रलय हुई तो बीज तो खो गया, उससे क्या निकला?
ओके। हम्म।
पेड़ निकला। पेड़ निकल आया, फल आया, फिर किसान आया, किसान ने फिर एक प्रलय करी कि उस गेहूं को काट दिया।
ओके।
समझ, इसका नाम है प्रलय। प्रलय का मतलब ये थोड़ा ना है कि ओ ये अब जो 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 सब कह रहे हैं मुझे नहीं पता क्यों कह रहे हैं और कहाँ से कह रहे हैं कि एवरीथिंग is over. ना ना, गॉड जी ओ डी नीत्से का क्रिएटेड वर्ड है, generation, operation and destruction, but destruction doesn't mean pralay.
Okay.
हाँ, ये दोनों ही माइथोलॉजी बिल्कुल अलग, वो तो वो तो अलग माइथ है, हमारे यहाँ का व्यवस्था दूसरी है। अब अब आप एक चीज़ करिए, गेहूं रख दीजिए और इधर रोटी रख दीजिए। अब कहिए इससे ये बना, कोई बना सकता है?
नहीं।
फिर गेहूं को चक्की पे ले जाया जाता है, फिर एक प्रलय होती है। ट्रांसफॉर्मेशन को प्रलय कहा जाता है।
ओके।
तो फिर वो आटा बना। अब मैं आटा पाउडर रख दूं और रोटी रखूं, कोई बना सकता है? नहीं।
हम्म।
फिर एक स्त्री उसमें प्रलय करती है, उसको मारती है, फिर उसको तवे पर रखा जाता है, फिर प्रलय होती है, फिर फुलका बनता है। अब सबसे बड़ी प्रलय पता है कहाँ होती है? आपके मुंह में।
कैसे? लाइक मतलब हम्म।
जैसे ही रोटी को मुंह में रखते तो आपके दांत उस रोटी के प्रलय करते हैं, और फिर आपके शरीर में वो रोटी जाती है, फिर पेट में एक और प्रलय होती है।
ओके।
तो सृष्टि, स्थिति, प्रलय, ये तीनों एक साथ चल रही हैं। आपके मुंह में हुई प्रलय, आपके गले ने उस अन्न को गटका, ये क्या था? स्थिति। और उस आपके शरीर में उसने क्या किया?
हम्म।
एनर्जी की सृष्टि करी।
ओके।
ये सिस्टम बहुत डीप है, ऐसा ही नहीं है। फिर पेट के भीतर क्या था?
<laughs>
जो व्यर्थ था वो मल बन गया, तो सृष्टि हो गई। स्थिति क्या हुई? सृष्टि हुई एनर्जी की, स्थिति हुई आपका, आपका डेवलपमेंट हुआ, आपको हेल्थ मिली। अब जो वेस्ट था उसकी प्रलय हो गई।
अब वो वेस्ट भी जमीन पर जब गिरा तो यूरिया बन गया, फिर सृष्टि हुई।
हम्म।
ये सृष्टि, स्थिति और प्रलय ऐसे चलती है, नॉट जस्ट कि ओ एवरीथिंग इज ओवर, बड़ा भारी खतरनाक चीजें आ रही हैं, ये इसका मतलब नहीं खतरनाक। अब अब अगर आटा गेहूं चक्की में जब घूम के आटा बनता है तो तो हिलता तो है, ये उड़ता तो है ही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे सुनामी आती है, ये आता है कि भाई ये, पर ये सब के पीछे होता क्या है? री एडजस्टमेंट होता है, रिक्रिएशन कह दिए, री एडजस्टमेंट कह लीजिए, जैसे जैसे रेनोवेशन बेटर वर्ड है, रिक्रिएशन क्यों कहूं मैं, रेनोवेशन होता है पूरे घर में जब रेनोवेशन होता है तो किस प्रकार से एक एक चीज छिन्न भिन्न करके फिर उसको रिस्टेब्लिश किया।
री या रिक्रिएशन बोल सकते हो। हम्म। हाँ। हम्म। ओके। रेनोवेशन। हम्म।
तो ये तो करता, ये कार्य शिव का है। यम का रोल क्या है कि जब कोई व्यक्ति कर्म करता है उससे प्रारब्ध बनता है, प्रारब्ध के अधिष्ठात्र के रूप में यम बैठते हैं और उस जीव को वो यम आगे की गति प्रदान करते हैं, योनि प्रदान करते हैं। उसके इस जन्म में उसका कितना पाप और उसका कितना पुण्य। एक सरल भाषा से मैं समझाऊं, ज़्यादा टेक्निकल हो जाएगा, कि जब आप घर से जाते हो तो आपको बैंक दो चीज़ें देता है, एक देता है जो आपके सेविंग अकाउंट में और एक देता है क्रेडिट लिमिट, दो चीज़ देता है ना।
हम्म। हम्म हम्म।
फिर आप लेके घर चले जाते हो, कुछ क्रेडिट से खर्च करते हो, कुछ आपके पास है उससे खर्च कर, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड। ऐसे ही यम आपका जो पाप और पुण्य का कोष है, उन दोनों की लिमिट करके आपको योनि प्रदान करते हैं कि जाओ अब इसमें पुण्य भुगतो, अब इसमें पाप भुगतो, इसमें पाप और पुण्य दोनों भुगतो, अब इसमें पुण्य खर्च पुण्य खर्च करो, इसमें तुम पाप कम करके पुण्य ज़्यादा कमाओ। ये जो डिफरेंसेस हैं ये सब का निर्णय यम करते हैं।
हम्म हम्म।
Yamraj भाग्य के राजा हैं, भाग्य के अधिपति हैं, जो व्यक्ति के कर्म के अनुसार उसको नरक भेजना है कि उसको स्वर्ग भेजना है, कि उसको इसी पृथ्वी के ऊपर नारकीय जैसी योनि में भेजना है कि स्वर्गीय स्वर्ग जैसी योनि में भेजना है, बेटर लाइफ दिन, ये सारी चीजें यम के नियंत्रण में आती हैं।
ओके। हमने एक कहावत मतलब पुराने टाइम से मैं सुनता आ रहा हूँ कि अ, मरने के बाद ही अ, स्वर्ग भोगा जा सकता है। क्या जिंदे मतलब जिंदा होके भी स्वर्ग की प्राप्ति की जा सकती है?
क्यों नहीं हो सकती? हमारे यहाँ इतने सारे अत्रैव नरक स्वर्ग इति माता प्रचक्षते, सांख्य का शब्द है।
कैसे हो सकती है वो?
मरने के बाद भी स्वर्ग मिलता है और जीते जी भी स्वर्ग की प्राप्ति इस रूप में हो सकती है। स्वर्ग का मतलब क्या है? सुख ही तो स्वर्ग का मतलब है। स्वर्ग मतलब बेइंतहा सुख, नरक का मतलब बेइंतहा दुख।
सुख।
तो जब आप इस जीवन में बेइंतहा सुख का अनुभव करेंगे तो आप स्वर्ग में हैं।
यही स्वर्ग है।
सुख और दुख दोनों साथ साथ ही चलेंगे हमेशा।
ऑलवेज साथ चलेंगे, क्योंकि तभी एक दूसरे का सुख होगा तभी दुख हो सकता है, दुख होगा तभी सुख हो सकता है।
ओके।
एक होगा तो दूसरा हो ही नहीं सकता और एक भी नहीं बच सकता। ये तो दोनों एक दूसरे, एक का न होना दूसरे का होना है, इसलिए दोनों साथ चल सकते हैं।
हम्म। भक्ति और Andhbhakti में क्या डिफरेंस है?
देखो, मेरी सबकी अपनी अपनी परिभाषा हो सकती है।
हम्म।
मेरी अपने मेरा जो मानना है वो ये मानना है कि अनुभव के बिना कुछ भी करना Andhbhakti है, अनुभव के साथ कुछ भी करना भक्ति है। आप जिसकी भक्ति कर रहे हैं आपका उसके साथ प्रगाढ़ संबंध होना चाहिए। जरा मामला मैंने अपने लेवल से कहा, पर अगर मैं सिंपल रूप से कहूँ, आपके द्वारा कुछ भी करने पर अगर किसी दूसरे का अहित हो रहा है, किसी के साथ कुछ गलत हो रहा है, कहीं किसी को पीड़ा हो रही है, तकलीफ, ये सब Andhbhakti है।
हम्म।
आपके कुछ भी करने से सबका हित हो रहा है, परोपकार हो रहा है, खुशी फैल रही है, आनंद हो रहा है, ये पूर्ण भक्ति है। यही दोनों का फर्क है।
ओके।
तीसरी एक और बात, कोई व्यक्ति बड़ा है और ईश्वर छोटा है, ये Andhbhakti है। सदा ईश्वर बड़ा है और उस तक ले जाने वाला व्यक्ति सम्माननीय है जो उसका रास्ता हमें दिखा रहा है, ये भक्ति है।
क्या मृत्यु ही अ, मनुष्य का लास्ट स्टेप है या?
मनुष्य के लिए तो लास्ट स्टेप है, पर आत्मा, जीव, ये सब अलग-अलग विषय हैं। मृत्यु स्टेप नहीं है, सत्य है।
ओके।
मृत्यु सबसे बड़ा सत्य है जीवन का, जो हम सदा अपने साथ लेके फिर रहे हैं। एक ना एक रोज ये हंगामा हुआ रखा है,
हम्म।
कभी ना कभी तो घटना घटेगी घटेगी, आज नहीं तो कल घटेगी। उसके बाद में फिर नई जीवन की शुरुआत हो जाती है। इसलिए शरीर का लास्ट स्टेप है। मृत्यु तो ऐसा मौका देती है कि रेनोवेशन कर लो लाइफ का। मृत्यु तो रेनोवेशन है। अब सदगति भी मिल सकती है, दुर्गति भी मिल सकती है, जैसे चाहो वैसे।
ओके। कलयुग का अंत जब होगा तो क्या महादेव का कोई रूप आएगा या राम भगवान का कोई रूप आएगा अंत करने के लिए?
नहीं, ऐसा लिखा है भागवत पुराण में, और तो मैं क्या कहूँ, अलग-अलग बात है कि कल्कि अवतार भगवान का होना है।
हम्म।
भगवान के 24 अवतारों में कलयुग में अंत में कल्कि अवतार है।
जो विष्णु यश नाम के ब्राह्मण के घर में होगा और अश्व के ऊपर वो बैठेंगे।
हम्म।
ऐसा ऐसा पुराणों में संकेत है। कल की भगवान पधारेंगे और जब वो आएंगे तब उन वो इस पूरी साइकिल को चेंज करेंगे और फिर से सतयुग के की शुरुआत करेंगे।
ओके। महादेव के शीर्ष पे चंद्रमा विराजमान होते हैं, उसके पीछे की क्या कहानी है?
समुद्र मंथन से वो चंद्रमा उत्पन्न हुआ है। जब देवता और दैत्यों ने समुद्र को मथा, भगवान कच्छप ने मंदराचल को धारण किया, वासुकी ने नेति बना के उसको मथा, तब उसमें से चौदह प्रकार के रत्न निकले। लक्ष्मी कौस्तुभ पारिजात कसुरा धन्वंतरिश्चंद्रमा, धेनु कामदुघा सुरेश्वर गजो रंभा च देवांगना, अश्व सप्तमुखो विषम हरिधनु शंखोमृतम साम्बुदे, रत्नानीति चतुर्दश प्रतिदिनम कुर्वन्तु नो मंगलम। ये श्लोक ये कहता है ये चौदह रत्न हैं, इन चौदह रत्नों का रोज स्मरण करने से मंगल होता है। उस रत्नों में एक चंद्रमा भी रत्न है। जब समुद्र मंथन में विष निकला तो कोई लेने को तैयार नहीं था, हालाहल था। तब एकमात्र महादेव आगे आए, क्योंकि शव विष को नहीं पचा सकता, शिव विष को पचा सकता है। तब महादेव ने उस हालाहल विष को धारण किया और फिर उसके बाद प्रसन्नता में उपहार रूप में वो उस समुद्र मंथन से उत्पन्न हुए चंद्रमा को भी भगवान शंकर को प्रदान किया, जो महादेव ने अपने जूड़ा पर लगा लिया। यहाँ समझने की बात क्या है, महादेव कौन है?
हम्म।
ज्ञानी है। ज्ञानी कौन होना चाहिए? जिसका गला गर्म होना चाहिए, माथा ठंडा होना चाहिए। इसलिए नीलकंठ में जहर गले में रहता है, मतलब गला तो गर्म है पर माथे के ऊपर चंद्रमा है, मतलब माथा ठंडा है।
हम्म। ठंडा है।
आज आदमी उल्टा है, उसका गला ठंडा रहता है, माथा गर्म रहता है।
<laughs> सही में सही बोल रहे हो हाँ।
<laughs> इसलिए शव कौन है? जिसका माथा ठंडा है, गला जिसका माथा गर्म है, गला ठंडा।
हम्म।
और शिव कौन सा है? जिसका गला तो गर्म है, माथा उसका ठंडा है। कथा ऐसे ही हो सकती है, प्रवचन ऐसे।
हम्म, गर्म होके तो हो ही नहीं सकती ना।
माथा गर्म हो गया तो कहाँ से बोलोगे?
<laughs>
<laughs> माथा ठंडा रहे, भजन ऐसे ही हो सकता है, भक्ति ऐसे ही हो सकती है, कीर्तन ऐसे ही हो सकता है, जप ऐसे ही हो सकता है, ध्यान ऐसे ही हो सकता है।
हाँ।
जब ध्यान करते हो और गहरी सांस लेते हो तो हवा गर्म हो जाती है, वायु से आपका कंठ, आपका हृदय सब गर्म हो जाता है, शरीर गर्म हो जाता है, माथा ठंडा हो जाता है।
हम्म।
कुछ कुछ देर तक प्राणायाम करे, आप उसका शरीर नाप के देखिए, उसका शरीर एकदम ऊर्जावान हो जाएगा, माथा बिल्कुल ठंडा हो जाएगा।
बिल्कुल।
ये तो महायोगी हैं। दुनिया में लोग कैसे, शरीर ठंडा पड़ा, माथा गर्म है।
<laughs> मैक्सिमम तो ऐसे ही है।
ऐसा ही है, शरीर ठंडा बेचारे हिलने को तो राजी नहीं है, एक एक घंटे एक छोटी चीज उठाने को राजी नहीं है, शरीर तो महा ठंडा पड़ा, खोपड़ी ऐसी गर्म है कि कोई कुछ बोल दे तो ऐसा लगे कि कोई भुजंग छेड़ दिया और काटने को तैयार है।
हाँ। हाँ। सही, सही, बिल्कुल सही।
ये वो शव है। शिव कौन है जिसका माथा ठंडा है, गला
जाते जाते एक सवाल और मैं पूछ लेता हूँ। राम भगवान की अगर बात करें तो वो राजकुमार थे और महादेव की बात करें तो योगी थे। इन दोनों की जीवन शैली से क्या चीज़ें आज हमें अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करनी चाहिए?
गर्म। राम जी बिल्कुल निश्चित बात है कि एक राजसी परिवेश में रहे, तो दोनों चीज़ को एक चीज़ समझना पड़ेगा कि राम जी तपस्वी हैं और महादेव योगी हैं। दोनों चीज़ में फ़र्क है। वो तपस्वी हैं और इसको मैं कहूँगा ये त्यागी हैं। त्यागी और तपस्वी, ये दो चीज़ दोनों की चरम सीमा पर रहती है। अ, ऐसे देखें तो अ, व्यवस्था और सुविधा की कमी महादेव के पास भी नहीं है, जिसने अपने पुत्र के लिए पूरी लंका जैसी भव्य राज राजधानी जैसी बनाई। रावण आया तो त्याग कर दिया, ले ले जा। महादेव स्वतंत्र बैठते, पर पार्वती जी को देखिए ऊपर से नीचे तक सुसज्जित बैठती हैं, खूब आनंद से बैठती हैं। तो जब राम जी बन जा रहे थे तो क्या शब्द कहा? तापस वेश विशेष उदासी। तो राम जी तपस्वी हैं और भोलेनाथ त्यागी हैं। तो तपस्वी और त्यागी में फर्क क्या होता है? ये दो चीज हमें जीवन में चाहिए, दोनों ही चीज चाहिए।
हम्म।
कभी-कभी तपस्वी होना जरूरी है, कभी-कभी त्यागी। तपस्वी शब्द का मतलब है किसी भी चीज को पूरे डेडिकेशन के साथ करना, पूरी उसमें पूरी ऊर्जा लगा देना, उसमें पूरे पॉजिटिव रहना, यही तपस्या है। बड़ी से बड़ी विपरीत चीज पर भी तपना, यही सबसे बड़ी तपस्या है। दुनिया में बहुत सारी सिचुएशंस हमारे जीवन में आएंगी, फिर भी हम उसको एज अ पॉजिटिव नोट स्वीकार करें। राम जी बैठे हैं सीता जी के साथ, कह रहे हैं बस कल हम राजपदवी पर बैठेंगे, चीज़ें चेंज होंगी। उतनी देर में सुमंत कहते हैं एक मिनट, केकई जी ने बुलाया है। वहाँ पहुँचे तो पता चला प्लान ही चेंज हो गया। और कोई आज का आदमी तो डिप्रेशन में चला जाता, और यार ये क्या हुआ।
हम्म।
राम जी बोले चलो अब तो आनंद करते, वन में घूमते। कौशल्या जी ने पूछा क्या बात हो गई? बोले थोड़ा प्लान चेंज हुआ है, पिताजी मुझे अयोध्या का राज्य दे रहे थे, केकई जी ने पूरे जंगल का राज्य दे दिया है। तो राम जी तपस्वियों की तरह जो कर रहे हैं उसको पॉजिटिव नोट में कर रहे हैं, ये सीखने की बात है। और शिव से क्या सीखा जा सकता है? त्याग। जीवन में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिन्हें हम एक्स्ट्रास को अपनी लाइफ से निकालना शुरू करें। शिव क्या करते हैं? एक्स्ट्रास को निकालते हैं। इसलिए प्रलय, प्रलय का मतलब भी यही है, एक्स्ट्रा चीज निकाल दो, एक्स्ट्रा को निकाल। एक एक पत्थर में से जब मूर्ति बनती है तो पत्थर में कुछ नहीं जोड़ा जाता, एक्स्ट्रा पत्थर निकाल दिए जाते हैं।
राइट।
इसी प्रकार से जीवन में आप पहले ऑब्जर्व कीजिए हमारी लाइफ में क्या-क्या एक्स्ट्रा है।
इसको खूब अच्छे से छोड़ना शुरू कीजिए। ये तो खैरी स्पिरिचुअल बात हो गई। और अगर सिंपल बात आपसे मैं निवेदन करूं तो मेरी दृष्टि में एक अच्छी फैमिली लाइफ किसको कहते हैं, वो शिव सिखा सकते हैं, क्योंकि सब लोग ऑपोजिट हैं। शिव अपनी, गणपति अपनी व्यवस्था में, कार्तिकेय अपने उनके छह मुख हैं, पार्वती जी अपने वैभव में हैं, ऊपर से नीचे तक सुसज्जित बैठी हैं, और महादेव अलग त्यागी की तरह विराजमान है।
हम्म।
एक तरफ सांप है, मोर है, चूहा है, शेर है, बैल है, ये सब ऑल आर अपोजिट्स। सारे ऑपोजिट्स में कैसे सिंक बैठा के आगे चलना चाहिए, ये महादेव की फैमिली लाइफ सिखाती है।
हम्म।
ऐसा महादेव सिस्टम बना देते हैं कि न नंदी, न शेर नंदी को खाता है, न सर्प चूहा को खाता है, न मोर सर्प को खाता है, कोई किसी को नहीं खाता। सारे ऑपोजिट्स एक साथ रहना सीख लेते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि खूब एक फैमिली का एक ऑपोजिट्स का एक बहुत अच्छा बैलेंस शिव के परिवार से हम लोग सीख सकते हैं, क्योंकि उनके जीवन में त्याग है। छोटी छोटी बात को छोड़िए, हम छोटी छोटी चीज़ें जब जीवन में कैरी करना शुरू कर, उसने ये बोल दिया, वो ऐसे क्यों बैठा है, ये जो छोटी छोटी चीज़ें हमको इम्पैक्ट करती है ना, इससे हम लोगों की नेगेटिव एनर्जी रख लेते हैं और कोई भी फैमिली को नहीं चला पाते। पर त्याग रखते हैं भोलेनाथ, छोटी छोटी चीज़ें छोड़ते जाते हैं, कोई बात नहीं, छोटी छोटी चीज़ें छोड़ते जाते हैं।
हम्म।
यही उनका सर्वोत्तम सर्वोत्तम गुण है। वो त्याग में रहकर शांति का अनुभव करते रहते हैं।
हम्म, तो आज के पॉडकास्ट से हमने सीखा तपस्वी और त्यागी,
तपस्वी राम और त्यागी शिव,
है ना, यही मनुष्य को अपनाना चाहिए।
सदा उसकी फैमिली लाइफ, उसकी निजी लाइफ, हर लाइफ अद्भुत हो जाएगी।
ओके, तो काफ़ी सारी बातें हमने डिस्कस कर ली और बहुत ही मतलब अभी मेरे पास ना और चार पांच सवाल लिखे लिखे हुए हैं, बट मैं सोच रहा हूँ बहुत लंबा खिंच जाएगा, लेकिन मैं उससे पहले ये जानना चाहूँगा इसमें क्या लिखा हुआ है सर?
ये मैं कोविड के टाइम में मेरे मन में ऐसी इच्छा बनी, जो लॉकडाउन टू लगा था वो अठारह दिन का था, तो मेरे से जुड़े सब वैष्णव बोले, तो मैंने एक सीरीज़ की थी eighteen chapters in eighteen days.
हम्म। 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 क्या है इसमें सर, थोड़ा सा बताओगे?
Bhagavad Gita के एक एक अध्याय के ऊपर मैंने कुछ न कुछ उसका जूस एक दिन में दो ढाई घंटे में बोला था सोशल मतलब यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, क्योंकि उस समय तो लॉकडाउन लगा हुआ था।
हम्म। ओके।
तो वो बहुत अच्छा गया, बहुत सुंदर बना। फिर एक यदुरानी मेरी शिष्या हैं, उन्होंने उसको, बिलासपुर में प्रोफेसर हैं, उन्होंने उसको लिखा, बाद में फिर हमने उसको उसको और परिष्कृत किया, स्वयं बैठकर आगे पीछे चला।
हम्म।
फिर कुछ समय पहले ये प्रभात प्रकाशन है प्रसिद्ध, आपने ये भगवत गीता द्वारा स्वयं को मुक्त कर, इसका इंग्लिश वर्जन भी आने वाला है कुछ समय बाद।
स्वयं मुक्त करे। ओके।
तो ये ग्रंथ एक बना जो थोड़ा आज के हिसाब से, आज के युवा जिस भाषा में समझ सकते हैं, थोड़ा सा अच्छे बढ़िया बढ़िया उसमें एग्जाम्पल देकर, अच्छे अच्छे डायग्राम्स बनाकर गीता के दर्शन को समझाने का मैंने प्रयास किया है कि सब में रहते हुए भी, मतलब परफॉर्मर होते हुए भी आप ऑडियंस कैसे रह सकते हैं।
हम्म।
दोनों चीज़ें आपके पास आनी चाहिए। You are a performer also and audience also. तब आप जो कर रहे हो उस चीज़ को ऑब्जर्व भी कर सकते हो और बेटर परफॉर्म भी कर सकते हो।
बहुत बढ़िया सर। और लास्ट में जाते जाते मेरे लिए कुछ राय, कुछ सजेशन जो आपको लगा हो कि हमें पॉडकास्ट में डालना चाहिए, या कुछ ऐसी गलतियां जो हमें सुधारनी चाहिए। ये वैसे मैंने अब ना जितने भी मेरे गेस्ट आ रहे हैं ना, मैं सबसे राय ले रहा हूँ, क्योंकि कई बार हो जाता है ना, इंसान को क्या लगता है मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ, गलतियाँ इंसान खुद नहीं पहचानता। तो I think आप अच्छे से बता पाओगे, कुछ एडिशन कुछ ऐड करना हो हमको, या सब कुछ ठीक चल रहा है करते रहो ऐसा, तो कुछ।
देखिए, दुनिया में <clears throat> ना तो कोई पूरा ठीक है ना कोई पूरा गलत है। गलत तो धरती में कोई है ही नहीं, बस ये है कि अलग है। <laughs> गलत नहीं है, अलग है।
हम्म।
तो जो आप जैसे भी हैं, सबसे बड़ी बात यह है, अभी तो आप सब बहुत सब अच्छा ही कर रहे हैं, परम हैं, बस परम सत्य परम प्रेम की तरफ सबको ले जा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। धीरे धीरे आगे इसी चीज़ को हमें बढ़ाते रहना चाहिए, धर्म को और महत्व देना चाहिए।
बिल्कुल सर। बिल्कुल।
और मुझे ऐसा एक चीज़ मैं इसमें ज़रूर कहूँगा, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि प्रचलित होती हैं, जो चल पड़ी होती हैं, उन पे कोई कोई शास्त्र का बैकअप नहीं होता, उसका दूर दूर तक सत्यता से संबंध नहीं होता।
हम्म। बिल्कुल।
और कई बार हमारे संवादों में प्रचलित चीज़ें आ जाती हैं जो कि होती बेसलेस हैं, उसका कोई आधार नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
और ये हमारे समाज में इस समय एक दुर्भाग्य है कि सुनी सुनी बातों के ऊपर हम विश्वास करके आगे चले जाते हैं।
हम्म
तो मुझे बड़ी अच्छी चीज़ लगी कि आप ऐसे कई प्रश्न पूछ रहे हैं जो कि सुनी सुनी बातों से शुरू हुए और मुझे उनको क्लियर करने का अवसर मिला।
हम्म।
और भविष्य में भी इसी प्रकार से आप और ध्यान दे के जो कि रियल एक एक इंटेलेक्चुअल एक एक शास्त्र के आधार पर सनातन धर्म का स्वरूप है, जब हम उसको और गंभीरता से प्रैक्टिकल लॉजिकली समझेंगे तो आज का युवा वर्ग भी खुश होगा और चीज़ को आगे ले जाएगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अ, मेरी ऐसी प्रार्थना है कि आप परम हैं, सदा परम रहें।
बस महाराज जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतना सारा ज्ञान शेयर करने के लिए।
धन्यवाद।
और जो यूथ है वो आज आपको देख रहा होगा हमारे चैनल के माध्यम से, तो कहीं ना कहीं वो भी अपनी लाइफ में थोड़ा बहुत भी अगर कुछ ऐड कर सकते हैं तो मुझे लगता है इसी यही पॉडकास्ट का हमारा मोटिव है सर, है ना।
सही, ट्रू.
तो सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका, and thank you so much sir.
Thank you, it's my pleasure.
Thank you.
Thank you, नमस्ते।